बिसमिदार रहमान रहीम, असलाम अलेक्व, तोड़ेविल्स के दरे मैं रलेशन्शिप को कैसे डिनोट किया जाता है, वैसे तो रलेशन्शिप के लिए हम डिटेल में डिसक्स किया है, हमने र को उस पर वीडियो अवेलेबल होगी, आपके पास चैनल पर और कोर्रेलेशन का जाता है उसको, लेकिन अगर आप सिंपल डियाग्रामिक डियाग्राम की फॉर्म में डिस्क्राइब करना चाहते हैं रलेशन्शिप को, तो उसमें हम आर पास एक बढ़ी अच्छी सी option अविलेबल है, स्कुटर डियाग्राम की, सो वर्न बिखने लेते हैं तो य-axis पर डिपेंडन वेरिबल लेते हैं अगिस्क्राइब में लेते हैं ताग्या आपको, जब भी कोई और पर्सन भी आपके भाट को देख रहा हो, उसमें पता हो क्यों ऑन्पैंडट बेरिबल और फो इसला इन डिपांड है , इन डिपेंड़ामिक let's discuss this cost and age age of buses and maintenance cost के जैसे जैसे हमें नाशनल रूलाफ था में जैसे जैसे बस पुरानी होती जाती है उसकी maintenance cost जो है वो increase करती जली जाती है ठीक है तो first post हम यह देख रहे हैं जी एक bus जो कि एक साल पुरानी है उसकी cost आ रही है जी हमने horizontal axis पे जो है वो एज ले लिए और vertical axis पे cost ले लिए क्योंकि independent variable एज है एक से ले लिए और y-axis जो हमारा dependent variable है इसको हमने यहां पर ले लिए जी तो पहले साल के बाद कुछ bus जो एक साल पुरानी है उनकी cost आ रही है 3800 US dollars annually और जो busses two years पुरानी है उनमें कुछ की cost जो आई है वो 4000 डॉलर आई है पॉच की 5000 डॉलर आई है और कुछ की 5500 डॉलर आई है जो बसे तीन साल पुरानी है उनमें कुछ की cost जो है वो 5600 डॉलर आई है कुछ की 6000 डॉलर के क्रीब आई है ठीक है तो आप जो आपके पस X or Y की values होंगी उनके cross पे जो point बनेगा उस पर dots लगाते जाएंगे तो वो dot plot बन जाए ठीक है अगर line जो है वो zero से start होके bottom से और right side पर upward move कर रही है तो it means there is a direct relationship means positive relationship है कि आपके पास जैसे जैसे age of the bus increase करती चली जा रही है prices भी और की cost of maintenance भी increase कर रही है तो जितनी पुरानी bus होगी उतनी ज़्यादा maintenance cost आएगी और जितनी नहीं bus होगी उतनी कम maintenance cost आएगी तो यह positive relationship है between the age of the bus and the maintenance cost के दिर्मयान ऐसे ही negative relationship कैसे होगा हम यहाँ पर एक और देगे लिएतनी जी option price versus the odometer so auction price and odometers के दिर्मयान जो है वो यहाँ पर आप चेक करें तो इन dots के दिर्मयान रहा करें तो there is a diagonal line from top to right bottom so top to right bottom पे जो line आ रही है वो diagonal आ रही है तो means के there is a negative relationship between the two variables the odometers and the auction price जैसे जैसे odometers increase कर रहा है auction price जोगो decrease कर रही है और odometer जो है वो decrease करेगा तो price जो प्रैस जोगो increase कर जाएगी odometer is a standard of something किसी भी चीज़ के specific product standard को measure कर रहा है तो जितना जादा standard अच्छा होगा जतना होई अगतीव हो जाएगा तो ए मिरोन चाहित रुख् 진े सैंडड़गा। तो there is a negative relationship between the auto-metal value and the action prices. So हम जब dots के तरिम्यान लाइंटरा करते हैं, तो इसे relationship पता चल जाता है. लेकिन यहाँ पर अगर आप देखे हैं, तो dots बतो बता scattered हैं. So हम किसी भी साइट पर लाइंटरा नहीं कर सकते हैं, तो it means there is no relationship between the height of a person and the salary of that person. So height or salary के तरिम्यान कोई भी relationship नहीं होता है, naturally भी. So spurious relationship भी यहाँ पर शो नहीं हो रहा. So we are unable to find out any sort of relationship in such type of scatter plot. So यहाँ पर positive relationship नजर आ रहा है, यहाँ पर negative नजर आ रहा है, यहाँ पर कोई भी relationship आपको नहीं आ रहा. So scatter plot के एप example भी आपको देख सकते हैं. We can draw the scatter plot with the help of Excel as well. इस पर अगलाद से series अवेलेबला है कि this scatter plot कैसे plot करना है, वो भी आपको ग्रूप में अवेलेबल होगी. शुक्रिया, धन्यवाल and thank you. इससे relevant कोई भी issue, कोई भी problem है, तो आप इस video के comment section में comment कर सकते हैं, आपको timely response कर जाएगा. Thank you again.